हम समझेंगे कि Dream 11 का जो लेवल होता है वो क्यों दिया जाता है और इसका एक अच्छा खासा डिसएडवांटेज उठता है आपको प्रॉफिट बनाने में Dream 11 पे। बेसिकली लेवल का काम क्या होता है, किस तरीके से काम करता है ये Dream 11 पे और किस तरीके से एल्गोरिथम सेट किया गया है Dream 11 पे, उसके ऊपर बारीकी से समझेंगे। क्यों समझेंगे, किस लिए समझेंगे, क्योंकि ये कोई तो टॉपिक है नहीं समझना। भाई प्रॉफिट के रिगार्डिंग लोगों का मैसेज आ रहा था कि भाई मैं हार जा रहा हूँ, जीत नहीं पा रहा हूँ, मैक्सिमम मैचेस लॉस हो जा रहे हैं, मेरा लेवल डेढ़ सौ का है, मेरा लेवल सौ का है, मेरा लेवल दो सौ का है, फिर भी मैं हार जा रहा हूँ, क्या कुछ टिप्स बताइए, एटीसी बहुत सारे क्वेश्चन आते आ रहे थे, ठीक है। तो देखो कुछ भी अच्छा लगेगा, सीखने को मिलेगा, सीख के जीतना स्टार्ट कर दोगे, फिर हमारे साथ जुड़ जाना आप, ठीक है ना। हमारे साथ जुड़ जाना telegram पे, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, at the rate real skill Guruji search करोगे telegram का जो टॉप का जो चैनल है ज्वाइन कर लेना, कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं है। बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब कर भी रख सकते हो, सब्सक्राइब करके भी रख सकते हो। बाकी न्यू न्यू चीज़ें हैं Dream 11 के रिगार्डिंग आपको मिलती रहती है, कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं आती है मेरे भाई, ठीक है। तो बारीकी से समझेंगे। देखो लेवल किस लिए बना, ठीक है ना, पहले इसके ऊपर बात करते हैं। देखो Dream 11 को चाहिए था कि हम कैसे डिसाइड करें कि कौन सा प्लेयर नया है और कौन सा प्लेयर पुराना है, ठीक है। तो लेवल इसीलिए बनाया गया डिसाइड करने के लिए कि नया पुराना का पहचान करने के लिए, तो एल्गोरिथम प्रोग्रामिंग ऐसा किया गया, ठीक है ना। तो अब जैसे मान के चलो आपका लेवल एक से लेके दस तक है, तो आप जो है न्यू मेंबर के कैटेगरी में आ जाओगे, ठीक है। एक से लेके दस के बीच में आपका लेवल है तो आप जो है न्यू मेंबर के कैटेगरी में आ जाओगे। और मैं एक चीज़ बताऊंगा कि आप इस चीज़ को स्किप करके कैसे अच्छा खासा पैसा बना सकते हो, कैसे आप जो बेवकूफ़ बनते हो लेवल को हाई करके, ठीक है ना। वीडियो को ध्यान से देखना, बाकी मैं छोटी छोटी चीज़ें उसके बाद मैं बता देना चाहता हूँ, ठीक है। अब देखो पचास से सौ के बीच में जिसका लेवल होता है वो भाई यहाँ से मीडियम रेंज का मीडियम रेंज का भाई मेंबर होता है, ठीक है। कहने का मतलब कि वो खेला है, मतलब दो तीन महीने समय बिता चुका है Dream 11 पे। वहीं बात करें सौ के बाद, ठीक है, सौ से प्लस होता है तो भाई वो एक तरीके से प्रो होता है, प्रो प्लेयर, ठीक है, प्रो के अंतर्गत आ जाता है। अब किस सेक्शन में आपका लेवल है आप कमेंट करके बता देना कि भाई मेरा लेवल इतना है, उस तरीके से सारी चीज़ें डिसाइड होगी। पकड़ना बात को यहाँ पे पकड़ना, छोड़ना नहीं है आपको, ठीक है, कि आपका एक से दस के बीच में या पचास से सौ के बीच में है, ठीक है ना। पचास से नीचे भी आएगा तो न्यू का ही अंतर्गत आ जाएगा, वो का उतना भी दिक्कत नहीं होता, मतलब देख लो कि चालीस से नीचे रहे, ठीक है, और सौ से ऊपर है, ठीक है, समझ रहे हो। तो ये सारी चीज़ें समझना आप बिल्कुल अच्छे तरीके से, मैं बताऊंगा। अब आप खुद से एक मोबाइल में नहीं बना लेना मेरे भाई, एक मोबाइल में बना लोगे तो फिर फायर प्ले वॉलेशन लग जाएगी, फिर मुझे ही आके बोलोगे, ठीक है। एक न्यू आईडी बनाना, ठीक है, उसमें पहले छोटे छोटे गेम खेल लेना, जैसे पाँच रुपये, दस रुपये, पंद्रह रुपये, बीस रुपये वाली गेम खेल लेना। उसके बाद जो है पाँच हज़ार या दस हज़ार आप डिपॉजिट लेके देखना। मान के चलो कि पाँच हज़ार आप डिपॉजिट लेते हो, ठीक है। और एक आपका जो आईडी होगा, या तो आप मीडियम रेंज के होगे या तो आप जो है हाई रेंज के होगे। मान के चलते सौ से प्लस आपका लेवल होगा, उसमें पाँच हज़ार तो आपके पास होंगे ही, ठीक है। अब आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करोगे इस आईडी के साथ जो बिल्कुल न्यू होगा, तो सेम एज उसी कंडीशन के आपको उसी लेवल के प्लेयर मिलेंगे जो आपका भाई यहाँ से ओपोनेंट रहेगा। गौर करना, जब भी आपका ओपोनेंट रहेगा उसी लेवल का मिलेगा, कि उसका भी लेवल या तो दस होगा, पाँच होगा, बारह होगा, पंद्रह होगा, सत्रह होगा, इसी लेवल का मिलेगा। तो सिंपली है कि लेवल इस तरीके से काम करती है Dream 11 पे, इस तरीके के इसका एल्गोरिथम काम करती है कि मान के चलो कि मैं दस का स्पीड में दौड़ता हूँ, तो आपका जो उसका जो मेरा जो ओपोनेंट होगा वो भी दस का स्पीड या बारह पंद्रह का स्पीड में दौड़ता होगा, फिर रेस देखने में मज़ा आएगा। कहने का मतलब एक घोड़ा जो है, ठीक है, घोड़े का रेस का बात कर लेते हैं, यहाँ से दस किलोमीटर पर आवर के स्पीड में दौड़ता है। अब मान के चलो उसका रेस करवा दिया जाए दो जो 20 किलोमीटर पर घंटा के स्पीड से दौड़ता है, तो सिंपल सी बात है कि वन साइडेड जीत जाएगा ये घोड़ा जो 20 किलोमीटर पर घंटे के रफ्तार से दौड़ता है। सेम एज Dream 11 पे भी होती है। लेवल डिसाइड इसीलिए की गई है कि मान के चलो मेरा लेवल 235 है, तो अब मैं कोई भी कॉन्टेस्ट ज्वाइन करता हूँ, स्मॉल लीग में ये सारी चीज़ें होती है, बड़ा बड़ा जब इन्वेस्ट किया जाता है पैसा, जब भी मैं इन्वेस्ट करता हूँ पैसा तो मुझे मेरे रैंक के प्लेयर को मेरे थ्रू से सजेस्ट किया जाता है। कहने का मतलब कि जैसे मैंने कोई पैंतीस सौ वाली, सॉरी भाई इसमें तो अड़तीस सौ होती है, ठीक है, अड़तीस सौ वाली कॉन्टेस्ट ज्वाइन करते हैं तो ओपोनेंट जो आता है हमारा वो भी मेरे सेम लेवल का या तो थोड़ा नीचे होगा या थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, ऐसा मतलब बिल्कुल सेम नहीं होगा, थोड़ा आगे पीछे हो सकता है। इस तरीके से रिकमेंड किया जाएगा तो तगड़ी कंपटीशन देखने को मिलेगी। अब मान के चलते हैं कि हम छः सात साल से Dream 11 खेल रहे हैं, ठीक है, तो खेल रहे हैं छः सात साल से, मुझे अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, और आज के डेट में एक बंदा जो है पाँच हज़ार डिपॉजिट लेता है, वो न्यू मेंबर है जिसका लेवल तीन है, मान के चलते हैं तीन लेवल का वो खिलाड़ी है, ठीक है, तीन लेवल का खिलाड़ी है वो। अब उस तीन लेवल का खिलाड़ी को मेरे साथ भिड़वा दिया जाए, क्योंकि मेरा 235 है लेवल, अब मेरे साथ भिड़वा दिया जाए तो मैक्सिमम चांस है कि मैं उसको हरा दूंगा, क्योंकि हमारे पास खेलने का एक्सपीरियंस है, मेरे पास अच्छा खासा काबिलियत है, स्किल वगैरह है। और ये बंदा नया नया आया है, उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो वो हमसे हार जाएगा। सो that level का यूज जो है यहाँ से कंपटीशन हाई करवाने के लिए की जाती है, समझ रहे हो? सिंपल है, कहीं भी कोई फ्री फंडा नहीं है। तो भाई बचना कैसे है अब इससे, सबसे बड़ी सवाल है कि बचना कैसे है। तो बचना ऐसे है कि Dream 11 को स्किप करो, फिलहाल फिक्स हो जाओ कुबेरा फैंटेसी पे। देखो मैं खुद खेल रहा हूँ कुबेरा फैंटेसी पे और मैं हर एक वीडियो में आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप कुबेरा फैंटेसी पे खेलो। अभी अभी मैच हुआ भाई, देखो स्मृति वंदना जो है, स्मृति वंदना हमारे डुओ मोड के पिक थे, 50 स्कोर कर ली है, अभी भी मार ही रही है, तगड़ा मार मार रही है, ठीक है। तो अब जितने भी बंदे खेले होंगे, इन्वेस्ट किया गया था ऑलमोस्ट जो है 2.5-3 लाख के आसपास इन्वेस्ट हुआ है हमारे थ्रू से, तो अच्छे खासे पैसे बना लिए, लोग तो जीत ही रहे हैं। बेशक जो मैंने हेड टू हेड का टीम दिया था थोड़ा बहुत डगमगा गया था, खैर कोई बात नहीं है, वो भी कवर हो जाएगा अभी, क्योंकि स्मृति वंदना हमारे वाइस कैप्टन हैं तो वो कवर कर देंगे, कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं है। और यहाँ से यहाँ से बैट्स हमारे पास थी जिन्होंने भाई 2 विकेट लिया है, बहुत ही कम लोग लेके गए होंगे उनको, इस बात का ध्यान रखिएगा। सो that मैं आपको बार बार बोलता हूँ कि कुबेरा फैंटेसी पे खेलो, फीचर्स है, डुओ मोड है, कुबेरा फैंटेसी है, सॉरी भाई डुओ मोड है, कुंटो मोड है, गेम चेंजर मोड है, एक्स्ट्रा फीचर्स लोडेड ऐप है। और यहाँ पे लेवल की कोई बात नहीं होती है, जैसे जो प्लेयर आते हैं जो कॉन्टेस्ट ज्वाइन करते हैं आप उस कॉन्टेस्ट को ज्वाइन कर सकते हो, कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं आती है। वही आप अगर आप Dream 11 पे खेलते हो, Dream 11 पे खेलते हो तो सिंपल मैंने लॉजिक समझा दिया कि लॉजिक किस तरीके से काम करती है, क्यों कंपटीशन टाइम टू टाइम भाई आप बोलते हो भाई यहाँ से मेरा भाई यहाँ से कंपटीशन बढ़ गया भाई, Dream 11 पे कंपटीशन बढ़ गया भाई, क्यों? आप समय बिता चुके हो, आपके लेवल के खिलाड़ी आने लगे हैं अब। सो that level decide होती है, यहाँ से डिसाइडेड सारी चीज़ें होती है कि मैं जिस लेवल का खिलाड़ी हूँ मेरे लेवल के खिलाड़ी मिलेंगे। अब नए नए में आप आए थे, थोड़े समझदार थे तो सारी चीज़ें अच्छी लगती थी, भाई अब तो जीत रहे हैं। जैसे जैसे जितना जितना खेलोगे वैसे वैसे लेवल आपकी इंक्रीज होगी, जैसे जैसे लेवल आपकी इंक्रीज होगी वैसे वैसे जीतने में आपको दिक्कत होगी। सो that मैं कहता हूँ कि जीएल वगैरह खेलो, ठीक है, जीएल वगैरह Dream 11 से ज़्यादा कोई प्रोवाइड नहीं करा सकती आपको अच्छी, तो जीएल ग्रैंड लीग वगैरह खेलो। बाकी आप जो है कुबेरा फैंटेसी पे जो है जैसे इन्वेस्ट करना चाहते हो पैसे, आप हेड टू हेड या स्मॉल लीग खेलते हो तो कुबेरा फैंटेसी बेस्ट है आपके लिए, ना खेलो तो बेहतरीन होगा उस पर, क्योंकि अब जैसे कॉन्टेस्ट मैंने ज्वाइन करा, रिकमेंड हो गई, मेरे लेवल का प्लेयर आ गया, कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लिया, अब क्या फ़ायदा, वो भी तगड़ा प्लेयर, हम भी तगड़ा प्लेयर, उसको भी सारी चीज़ें आती है, मुझे भी सारी चीज़ें आती है, तो डिफरेंट एक कैप्टन या वाइस कैप्टन का रह जाएगा या एक दुक्का प्लेयर का रह जाएगा मेरे भाई, समझ जाना। इसलिए यहाँ पे क्लैशेस वगैरह भी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं Dream 11 पे। सो डेट एल्गोरिथम इनका ऐसे काम कर रही है। मैंने डिप्थ में एनालिसिस करके सारी चीज़ आपको बताई। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो आने वाला है भाई यहाँ से कैप्टन और वाइस कैप्टन चॉइस के ऊपर। फर्स्ट पार्ट मैंने अपलोड कर दिया, आप जाके देख सकते हो, वो मज़ा आएगा। सेकेंड पार्ट और भी औसम होने वाली है भाई, बेहतरीन तरीके से मैं बताऊंगा। अभी काम चल रही है, सारी चीज़ें काम चल रही है, तो आई होप रात तक काम चलेगी। कल के डेट में आपको वीडियो मिल जाएगी। अब डेली टिप्स एंड ट्रिक का वीडियो आ ही रही है और मैचेस के भी वीडियो मैंने कल तो शेड्यूल वगैरह लॉन्च कर ही दिया है। हमारा शेड्यूल देख सकते हो आप जाके कि हम किस तरीके से काम करने वाले हैं। कल कल से आपको बेहतरीन तरीके से telegram पे अपडेट मिलेगी और यूट्यूब पे भी अपडेट मिलेगी। तो एक्टिव रहना, कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं है। बाय, बेस्ट ऑफ लक। एक प्यारा सा कमेंट करना हमारे skill guruji फैमिली के लिए कि क्या सब आपको अच्छे लग रहे हैं, काम करने का तरीका अच्छा पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा है, और कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए तो आप बता देना कमेंट करके। बाकी सब कुछ तो अच्छा ही है, कभी कोई भी दिक्कत नहीं है। लेवल ही तो एक डिसाइड करना था, सॉरी भाई एक्सप्लेन करना था, मैंने एक्सप्लेन कर दिया। और भी कोई डाउट है तो एक छोटी सी चीज़ है तो मैंने एक्सप्लेन कर दिया। और आपके मन में कोई भी डाउट है, ये आप लोग ही है वो जो पूछते हो मुझसे, तो मैं एक्सप्लेन करता हूँ उस चीज़ को। मैं ऐसे नहीं कि मतलब उठा के चले आए कि भाई मेरे माइंड में एक ख्याल आया कि लेवल क्या है, मतलब <laughs> ऐसा कुछ नहीं। आप पूछे कि भाई इस लेवल के बारे में कुछ बता दो, थोड़ी डाउट क्रिएट हो रही है, तो मैंने सोचा चलो यार मुझे पता है सारी चीज़ें तो मैं बता देता हूँ आपको। सो डेट मैंने एक्सप्लेन करा आप लोगों के सामने। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगा। Best of luck, next video में मिलते हैं। Bye bye, take care.